Hi everyone, welcome to my channel. So ये video breast feeding मदर्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहने वाला है। सो, इस वीडियो में फ्रंट साइड में जिप को कैसे अटैच करते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। सो, मेरी वीडियो अब इस तरह से स्टार्ट होगी। जो आप स्टार्टिंग में फेस कैम क्लिप देख रहे थे वो अब नहीं आएगी, इस तरह से ही डायरेक्टली वीडियो स्टार्ट होगा। रीज़न मैंने पिछली वीडियो में बता दिया है। सो, वो वीडियो आपने नहीं देखी तो आप जाकर उसे वॉच कर सकते हो। सो, यहाँ पर मैंने अपर बॉडी को कट कर लिया है। ये फ्रंट साइड का अपर बॉडी है। आपका जितना भी मेजरमेंट है उसके अकॉर्डिंग इस तरह से आपको फ्रंट साइड की अपर बॉडी को कट कर लेना है। जैसे हम नॉर्मली यहाँ पर शोल्डर रखते हैं उससे हमें हाफ इंच ज़्यादा लेना है। हमें यहाँ पर हाफ इंच ज़्यादा शोल्डर को रखते हुए इसे कट करना है, क्योंकि हमें यहाँ पर बीच में कट लगाना है। उसके बाद हमें यहाँ पर जिप को अटैच करना है, तो उसमें हमारा हाफ इंच दबाव में जाएगा, तो इसलिए हमें यहाँ पर शोल्डर को हाफ इंच ज़्यादा कट करना होगा। सो, अब मैंने यहाँ पर ये मेन फैब्रिक को इस तरह से लाइनिंग के ऊपर रख दिया है। अब हमें यहाँ पर पूरे में यहाँ पर पिन अप कर लेना है इस तरह से। अब हमें जहाँ पर भी ये पिन अप किया है वहाँ पर पूरे में सिलाई कर लेनी है। उसके बाद हमें ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लेना है। सो, आप देख सकते हो इस तरह से मैंने सिलाई को कंप्लीट कर लिया है। अब हमें इस तरह से एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसे कट कर लेना है। सो, अब हमें यहाँ पर उसे सीधा कर लेना है और यहाँ पर उसे अच्छे से प्रेस कर लेना है। सो, यहाँ पर मैंने ये कपड़े को प्रेस कर लिया है और यहाँ पर मैंने इस तरह से मार्किंग की हुई है जहाँ पर हमारा घेरा अटैच होगा। तो मैंने यहाँ पर शोल्डर से 13.5 इंच पर मार्क किया हुआ है। आप चाहो तो 14 इंच पर भी मार्किंग कर सकते हो। इस तरह से हमें सबसे पहले घेरे के लिए मार्किंग कर लेनी है। सो, अब मैंने यहाँ पर इस तरह की दो पट्टियाँ रेडी की हैं, उसकी विड्थ डेढ़ इंच है और यहाँ पर किनारी को मोड़ के मैंने सिलाई कर ली है। इस तरह से हमें यहाँ पर दो पट्टियों को रेडी कर लेना है जिप अटैच करने के लिए। जैसे हम बैक साइड में जिप को अटैच करने के लिए पट्टी को रेडी करते हैं वैसे ही हमें इस पट्टी को रेडी कर लेना है। अब हमें यहाँ पर ये पट्टी को रखते हुए उसे स्टिच करना है। तो अब हमें यहाँ पर पट्टी को रखने से पहले हमें मार्किंग करनी होगी। तो आप देख रहे हो इस तरह से हमें शोल्डर पर सेंटर में मार्क करना है, दोनों ही साइड में इस तरह से मार्किंग कर लेनी है। उसके बाद हमें यहाँ पर नेक वाली साइड से हाफ इंच इस तरह से अंदर से हमें इस तरह से लाइन ड्रॉ करना है। हमें याद रखना है स्लीव वाली साइड से नहीं, लेकिन हमें नेक वाली साइड से हाफ इंच अंदर की साइड से यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेनी है। सो, आप यहाँ पर देख रहे हो इस तरह से मैंने यहाँ पर ये लाइन को ड्रॉ कर लिया है। यहाँ पर जो हमने पॉइंट लगाया था उसको हाफ इंच छोड़ते हमें इस तरह से नेक वाली साइड से हमें इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अब मैंने यहाँ पर ये पट्टी में भी लाइन ड्रॉ कर ली है। हमें बिल्कुल सेंटर में पट्टी में भी इस तरह से उल्टी साइड में हमें लाइन ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद हमें ये पट्टी को यहाँ पर रखना है इस तरह से। हमें यहाँ पर दोनों ही लाइन को अच्छे से मिलाते हुए यहाँ पर इस तरह से रख लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर ये जो लाइन है उसके दोनों ही साइड में हमें सिलाई करनी है, थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ते हुए।
जैसे हम बैक साइड में ज़िप को अटैच करने के लिए पट्टी को लगाते हैं, वैसे ही हमें यहाँ पर भी करना है और कुछ नहीं। इस तरह से लाइन के इस साइड में हमें सिलाई करनी है, उसके बाद दूसरी साइड में भी इसी तरह से हमें इतनी इतनी जगह छोड़ते हुए पूरे में नीचे तक सिलाई कर लेनी है दोनों साइड में। सो, यहाँ पर मैंने सिलाई को कंप्लीट कर लिया है। सो आप देख रहे हो इस तरह से हमें ये लाइन के दोनों साइड में इतनी जगह छोड़ते हुए उसे सिलाई कर लेना है। अब यहाँ पर बीच में से उसे मैं नीचे तक कट कर लूँगी। अगर आपकी ए लाइन कुर्ती है तो आपको यहाँ पर 14 इंच तक ही उसे कट करना है। यहाँ पर शोल्डर से आपको 14 इंच तक ही ये पट्टी को अटैच करना है और उसे वहाँ तक ही कट करना है। यहाँ पर ये अपर बॉडी अलग है तो यहाँ पर मैं पूरा ही उसे कट कर लूँगी। लेकिन आप ए लाइन कुर्ती में ज़िप को अटैच कर रहे हो फ्रंट साइड में तो आप यहाँ पर 14 इंच तक ही उसे कट कीजिए। जैसे हम बैक साइड में बाकी कुर्ती में ज़िप अटैच करते हैं वैसे सेम तरीका रहेगा यहाँ पर ज़िप को अटैच करने का। ए लाइन कुर्ती में आपको बहुत ज़्यादा ईजी रहेगा। सो, यहाँ पर मैंने इस तरह से पट्टी को कट कर लिया है, दोनों ही पट्टी को मैंने कट कर दिया है। अब हमें यहाँ पर ये पट्टी को अंदर की साइड में मोड़ के अच्छे से प्रेस कर लेना है। तो पट्टी को हमें इस तरह से अंदर की साइड में मोड़ना होगा। हमें ये सारी पट्टी को इस तरह से मोड़ते हुए यहाँ पर अच्छे से प्रेस कर लेना है। सो आप देख रहे हो इस तरह से मैंने अच्छे से प्रेस कर लिया है। अब हम यहाँ पर ज़िप को अटैच करेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये इनविजिबल ज़िप को लिया हुआ है। ये ज़िप को हमें सेम कलर की लेनी है। अब हमें यहाँ पर ये ज़िप को कुछ इस तरह से रखते हुए यहाँ पर अटैच करना है। अब यहाँ पर हमने जो पट्टी को अंदर की साइड में मोड़ के प्रेस किया था वो वाली पट्टी को हमें इस तरह से बाहर की साइड में निकाल लेना है। आप यहाँ पर देख रहे हो इस तरह से। अब हमें यहाँ पर ये ज़िप को इस तरह से रखते हुए यहाँ पर अटैच करना है, लेकिन हमें ज़िप को कुछ इस तरह से रखना है। ज़िप का जो लॉक है उसे हमें नीचे की साइड में रखना है, शोल्डर वाली साइड पर नहीं, हमें नीचे के साइड में रखते हुए उसे अटैच करना है इस तरह से। अब हमें यहाँ पर ज़िप को इस तरह से सीधा ही रखते हुए उसे इस तरह से खोल लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर उसे पलटा के पिन अप कर लेना है। तो ज़िप के एक टीथ को हमें इस तरह से पकड़ के इस तरह से पलटते हुए यहाँ पर पिन अप कर लेना है। आप यहाँ पर देख रहे हो इस तरह से। अब यहाँ पर दूसरे साइड को भी इस तरह से इस साइड में पलटना है। उसके बाद हमें यहाँ पर पिन अप कर लेना है। सो यहाँ पर मैंने इस तरह से पिन अप किया है। ये टीथ इस तरफ है और ये ज़िप की टीथ इस तरफ है। आप यहाँ पर देख लीजिए कि मैंने इसे कैसे पिन अप किया है। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, ये ज़िप की टीथ है उसके नज़दीक से होते हुए पूरे में सिलाई कर लेनी है। जब आप यहाँ पर टीथ के नज़दीक से सिलाई करोगे तो आपकी सिलाई जो हमने पट्टी अटैच की है उसके ऊपर नहीं आनी चाहिए, आपकी सिलाई मेन फैब्रिक पर ही होनी चाहिए। अगर आपको यहाँ पर अच्छे से समझ में नहीं आया है तो मैंने एक ज़िप वाली वीडियो में बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है, तो वो वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप उसे जाकर वॉच कर सकते हो। सो, अब मैं इसी तरह से ये दूसरी ज़िप को भी यहाँ पर पिन अप कर लूँगी। उसके बाद ये दोनों ज़िप को अटैच कर लूँगी।
सो, यहाँ पर मैंने ये ज़िप को अटैच कर लिया है। इस तरह से मैंने दोनों ही ज़िप को अटैच कर दिया है। अब हमारी ज़िप कुछ इस तरह से बंद होनी चाहिए। आप यहाँ पर देख रहे हो ऊपर की साइड से नीचे की साइड में बंद होनी चाहिए। सो, यहाँ पर हमें ज़िप को कुछ इस तरह की फिनिशिंग के साथ में यहाँ पर अटैच करना है। सो, यहाँ पर मैं कपड़े को खींच रही हूँ लेकिन ज़िप हमारी दिखाई नहीं दे रही। इस तरह से हमें अच्छे से उसे अटैच करना है। अब हमें यहाँ पर अच्छे से प्रेस कर लेना है ताकि हमारी फिनिशिंग अच्छे से आ जाए। सो, यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं करना है। हम जैसे बैक साइड में ज़िप को अटैच करते हैं वैसे सेम तरीके से यहाँ पर अटैच कर लेना है और कुछ नहीं। आप देख रहे हो इस तरह की फिनिशिंग के साथ में मैंने उसे अटैच कर लिया है। अब हमें यहाँ पर घेरे को अटैच करना है, लेकिन घेरे को अटैच करने से पहले हमें यहाँ पर ज़िप को ऊपर तक खोल लेना है। जो हमने मार्किंग की है उसके ऊपर तक हमें इतना सा ज़िप को खोल लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर घेरे को अटैच करना है। अगर आप यहाँ पर ज़िप के लॉक को नीचे ही रखते हुए घेरे को अटैच कर दोगे तो आपकी ज़िप खुलेगी नहीं। तो हमें यहाँ पर याद रखकर ज़िप को इतना सा हमें खोल लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर घेरे को अटैच करना है। अगर आप ए लाइन कुर्ती में इस तरह से फ्रंट साइड में ज़िप को अटैच करते हो तो आपको कोई इस तरह से घेरे को अटैच करने की प्रॉब्लम नहीं रहेगी। आपको सिर्फ 14 इंच तक कटिंग करना है और उसमें ज़िप को अटैच कर लेना है। जैसे हम बैक साइड में ज़िप को अटैच करते हैं वैसे सेम तरीके से यहाँ पर कर लेना है, तो आपको बहुत ही ज़्यादा ईजी रहेगा। अब मैंने यहाँ पर इस तरह से ये दोनों ही ज़िप को इतना सा खोल लिया है। अब मैं यहाँ पर घेरे को अटैच करूँगी। तो इस तरह से मैंने ये घेरे को भी रेडी कर लिया है। अब यहाँ पर घेरे को कुछ इस तरह से रखना है। उसके बाद यहाँ पर सिलाई करके उसे अटैच कर लेना है। सो यहाँ पर मैंने ये घेरे को अटैच कर लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हो ज़िप का लॉक कुछ इस तरह से नीचे की साइड में होना चाहिए। सो, यहाँ पर ये ज़िप कुछ इस तरह से नीचे से ऊपर की साइड में खुलनी चाहिए। इसी तरह से हमें ये ज़िप को अटैच करनी है। सो आप यहाँ पर देख रहे हो इस तरह से। अगर ये वीडियो में आपको अच्छे से समझ में नहीं आया है तो ज़िप वाली वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप उसे ज़रूर वॉच कीजिएगा। उसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। अब मैं यहाँ पर बैक साइड पार्ट को अटैच करके ये कुर्ती को कंप्लीट कर लूँगी। सो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ऐसी ही अलग-अलग डिज़ाइन की वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So thank you for watching.